Hello friends, welcome back to the channel story tree. जो हम कहानी आज पढ़ने वाले हैं उस कहानी का नाम अ रिट्रीव्ड REFORMATION है, जिसके लेखक O HENRY हैं। O HENRY अमेरिका के एक बहुत ही प्रसिद्ध लेखक हैं जो बहुत ही मशहूर हैं अपनी शॉर्ट स्टोरीज़ के लिए और जो सरप्राइज एंडिंग्स जो वह अपने और रीडर्स को देते हैं स्टोरी के एंड पर। जो तो अ रिट्रीव्ड REFORMATION एक बहुत ही अच्छी कहानी है, एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है। तो चलिए बढ़ते हैं कहानी की तरफ। कहानी की शुरुआत जेल से होती है, जहां पर जिमी वैलेंटाइन कैद है। जिमी वैलेंटाइन इस कहानी का मेन कैरेक्टर है, जो एक बहुत ही फेमस और एक्सपर्ट चोर होता है। उसके चोरी करने का अंदाज़ दूसरे चोरों से अलग होता है और साथ ही इस काम का, आ, इस चोरी के काम को वह बहुत स्मूथली करता है। जिमी वैलेंटाइन बहुत सारी चोरी करने के बाद पकड़ा गया है और 10 महीनों से जेल में ही है और वह 4 साल की कैद की सज़ा काट रहा होता है। तभी जेल का एक गार्ड आता है और जिमी वैलेंटाइन को खुशखबरी सुनाता है कि वह अब जेल का, जेल से छूटने वाला है और गवर्नर ने आदेश दे दिया है। लेकिन जिमी वैलेंटाइन इस बात से बहुत खुश नहीं हुआ। उसने सोचा था कि वह सिर्फ ती-, 3 महीने ही काटेगा जेल में, हाँ, लेकिन उसकी यह बात गलत हो गई। वह जेल में 10 महीनों से कैद है। जेल के वार्डन के पास जिमी जाता है और वार्डन उसे यह सलाह देते हैं कि उसे अब सुधर जाना चाहिए और यह कहते हैं कि जिमी वैलेंटाइन दिल से बहुत अच्छा इंसान है और उसे चोरी करना, सेफ क्रैकिंग करना छोड़कर अच्छी ज़िंदगी जीना चाहिए। अगले दिन सुबह 7 बजे के बाद जिमी वैलेंटाइन जेल से छूट जाता है। जेल से निकलने के वक्त उसे एक कपड़े, जोड़ी चप्पल, रेल टिकट और फाइव डॉलर्स दिया जाता है ताकि वह अब, वह अब अच्छी जीवन जी सके। जेल से निकलने के बाद जिमी वैलेंटाइन सीधे रेस्टोरेंट जाकर ब्रॉइल्ड चिकन खाता है, सिगार और जूस पीता है। जिमी वैलेंटाइन ने नेचर की खूबसूरती का जेल से निकलने के बाद कोई मज़ा नहीं लिया। उसके बाद वह रेलवे स्टेशन जाता है और वहाँ बैठे एक अंधे आदमी को कुछ पैसे देता है। यह चीज़ दिखाती है कि जिमी वैलेंटाइन सच में दिल से बहुत एक अच्छा इंसान होता है।
तीन घंटे की रेल के सफ़र के बाद वह उसके दोस्त माइक डॉलन के होटल पे आता है। माइक डॉलन उसे देखकर सॉरी कहता है कि उसने और यह कहता है कि उसने बहुत कोशिश की जिमी वैलेंटाइन को जल्द से जल्द जेल से निकालने के लिए, लेकिन दस महीने उसे लग ही गए जिमी वैलेंटाइन को जेल से निकालने में। यह बात सुनकर जिमी वैलेंटाइन माइक डॉलन से कहता है कि ठीक है, कुछ बा, कोई बात नहीं। फिर जिमी वैलेंटाइन अपने कमरे की कीली माइक डॉलन से के पास से लेकर अपने कमरे में चला जाता है, जो माइक डॉलन के ही रेस्टोरेंट के ऊपर होती है। वहाँ जाकर देखता है कि सब कुछ उसी तरह है जैसे दस महीने पहले उसके गिरफ्तारी के वक्त होता है। उसके बाद वह दीवार के पीछे से अपना सूटकेस निकालता है, जिसमें उसकी, उसके सारे औजार जिससे वह चोरी करता था वह थे। वह औजार कोई मामूली औजार नहीं थे। उनमें से कुछ औजार खुद जिमी वैलेंटाइन ने बनाए थे और कुछ औजार उसने ख़रीदे थे जो आसानी से नहीं मिलते थे। हाफ एन आवर के बाद जिमी वैलेंटाइन नीचे जाता है और अब वह बहुत अच्छी तरह तैयार हो गया था और अब वह वापस चोरी करने निकल, निकलने वाला था। निकलने से पहले अब उसने माइक डॉलन से बात की और दूध पिया। वो जिमी वैलेंटाइन कभी भी हार्ड ड्रिंक्स नहीं पीता था, वो हमेशा सिर्फ दूध या कोई लाइट जूस ही पीता था। उसके बाद सिर्फ थोड़े ही दिनों में उसने बहुत सारी बैंकों को लूटा। रिचमंड इंडियाना से 800 डॉलर, लॉन्ग एंड स्पोर्ट से 1500 डॉलर और जेफरसन सिटी से 5000 डॉलर्स का उसने लूटपाट किया। यह सब चोरी होने के बाद अब यह सारे केस की जानकारी और जिम्मेदारी अब बेन प्राइस पे आ गई थी। बेन प्राइस एक बहुत ही मशहूर एक्सपर्ट डिटेक्टिव थे और बेन प्राइस वही डिटेक्टिव थे जिन्होंने पहली बार जिमी वैलेंटाइन को पकड़ा था और जेल में डाला था। और बेन प्राइस थोड़ी इन्वेस्टिगेशन के बाद और चोरी का स्टाइल और तरीक़ा अंदाज़ देखने के बाद उन्होंने यह कह दिया कि इस, यह सारी चोरी सिर्फ जिम, जिमी वैलेंटाइन ही कर सकता है और यह चोरी जिमी वैलेंटाइन ने ही किया है। उसके बाद जिमी वैलेंटाइन एल्मोर टाउन आया। वहाँ जिमी वैलेंटाइन वॉक कर रहा था और वहीं द एल्मोर बैंक में एक लड़की ने बाहर से बैंक में एंटर किया। जिमी वैलेंटाइन उसे देखकर शॉक हो गया और जिमी को उस लड़की से प्रेम हो जाता है। उसके बाद जिमी वैलेंटाइन को यह पता चलता है कि वह लड़की द एल्मोर बैंक के ओनर मिस्टर एडम्स की बेटी है और उस लड़की का नाम मिसेस Annabel Adams है। जिमी वैलेंटाइन फिर एक होटल में जाता है और वहीं रुक जाता है। लेकिन अब जिमी वैलेंटाइन ने अपनी अपनी पहचान बदलकर राल्फ डी स्पेंसर कर लेता है। राल्फ अब, राल्फ मतलब जिम ही अब उसी टाउन में रहता है और अब वह अपनी मेहनत और ईमानदारी से शू बिजनेस ओपन करता है और थोड़ी ही दिनों में राल्फ बहुत कामयाब बन जाता है और उसके बहुत सारे दोस्त बन जाते हैं और वह Annabel Adams का दिल जीतने में भी कामयाब हो जाता है और वह उस शहर में मान सम्मान से जीने लगता है। राल्फ और Annabel Adams की एंगेजमेंट हो जाती है और अब वह दो हफ्तों में शादी करने वाले होते हैं। एक दिन जिमी जिमी या राल्फ दोनों एक ही हैं। जिमी अपने कमरे में बैठकर अपने दोस्त को ख़त लिखता है। उस ख़त में वह लिखता है कि अब वह अपनी चोरी करने के सारे औजार उस दोस्त को देना चाहता है और यह लिखता है कि अब वह मेहनत करके ईमानदारी की कमाई कमा रहा है और अच्छा जीवन जी रहा है। और जिमी यह भी लिखता है कि अब वह Annabel Adams से शादी करने वाला है और एक नई ज़िंदगी शुरुआत करने जा रहा है, जिसमें कोई चोरी का काम नहीं करेगा। सोमवार रात को जिमी वैलेंटाइन के ख़त लिखने के बाद बेन प्राइस इन्वेस्टिगेशन करते करते एल्मोर आ पहुँचे। वह थोड़ी इन्वेस्टिगेशन करने के बाद उन्हें राल्फ डी स्पेंसर के बारे में पता चलता है। राल्फ को देखने के बाद, मतलब जिमी को देखने के बाद, वह अपने आप से प्रश्न पूछने लगते हैं कि क्या यही राल्फ ही, क्या राल्फ ही जिमी है? उनको डाउट होता है और अपने आप से प्रश्न पूछने लगते हैं। अगली सुबह जिमी वैलेंटाइन Annabel Adams के घर पर ब्रेकफास्ट करता है और अब वह सारे लोग mister Adams, Annabel Adams, Jimmy Valentine, Annabel Adams की सिस्टर और उनकी दो बेटियाँ मे और अगता, सारे लोग शहर के बाहर जाके शादी की ख़रीदारी करने वाले होते हैं। लेकिन उससे पहले
जिमी उस होटल में जाता है जहाँ पर उसने उस औजारों को औजार औजारों का सूटकेस रखा था।
तो औज़ार उसकी चोरी में मदद करते थे ताकि जब वह शहर के बाहर जाए तो उस औज़ारों का सूटकेस जिमी राल्फ मतलब राल्फ अपने उस दोस्त को दे सकें।
उसके बाद मिस्टर एडम्स ने सारे लोगों को दी एल्मोर बैंक में लेकर गए ताकि वह सब लोगों को अपना एक नया लॉकर रूम दिखा सकें। मिस्टर एडम्स का मानना था कि वह लॉकर रूम इतना सुरक्षित और मज़बूत है कि कोई चोर नहीं तोड़ पाएगा। मिस्टर एडम्स ये लॉकर अपनी दो बेटियाँ Annabel Adams और उनकी बहन को दिखा रहे थे और जिमी वैलेंटाइन को भी दिखा रहे थे। और Annabel Adams के सिस्टर की दो बेटियाँ मे और अगाथा वहाँ पर खेल रहे थे। और mister Adams, Jimmy Valentine, Annabel Adams और Annabel Adams की बहन एक दूसरे से बात कर रहे थे। उसी दौरान मे और अगाथा खेलते खेलते मे अगाथा को एक्सीडेंटली लॉकर रूम में लॉक कर देती है। अगाथा लॉकर रूम में बहुत डर जाती है और रोने लगती है। उसके बाद उसके रोने की आवाज़ और चिल्लाने की आवाज़ सुनकर मिस्टर एडम्स और उनका सारा परिवार, Annabel Adams, जिमी वैलेंटाइन मतलब राल्फ और Annabel Adams की बहन, सब लोग लॉकर रूम की तरफ आते हैं और उन्हें पता चलता है कि अगाथा अंदर बंद हो गई है। ये बात सुनकर Annabel Adams की बहन बहुत डर जाती है और ज़ोर से रोने और चिल्लाने लगती है। सब लोग बहुत डर जाते हैं। मिस्टर एडम्स सबको शांत करते हैं और राल्फ से कहते हैं कि जल्द ही कुछ करना चाहिए क्योंकि वो लॉकर रूम दिन में सिर्फ फिक्स टाइम पर ही खोला जा सकता है। लॉकर रूम के अंदर हवा भी नहीं है, जिसके कारण कोई इंसान लॉकर रूम के अंदर ज़्यादा समय ज़िंदा नहीं रह सकता।
और तभी Annabel Adams Jimmy Valentine Ralph D Spencer के पास जाकर यह कहती है कि कुछ ना कुछ तो करो ताकि उनकी सिस्टर की बेटी बच सके। तभी राल्फ डी स्पेंसर अपने आप को जिमी वैलेंटाइन में ट्रांसफॉर्म कर लेते हैं। मतलब वो जिमी वैलेंटाइन जो बहुत ही मशहूर और एक्सपर्ट हैं ऐसे लॉकर को तोड़ने के लिए और चोरी करने के लिए। लेकिन इस बार उन्होंने जिमी ने पहली बार अपनी इस कला को, स्किल को सही चीज़ के लिए इस्तेमाल करने वाला था। जिमी ने सबको आदेश दिया कि सब लोग एक तरफ हो जाएं और जिमी वैलेंटाइन मतलब राल्फ ने अपने आप को जिमी में कन्वर्ट करके अब जिमी ने उस लॉकर को सिर्फ 10 मिनट के अंदर तोड़ दिया और अब Annabel Adams की सिस्टर की बेटी बच गई। सब लोग बहुत खुश हो गए और सब लोग Annabel Adams की सिस्टर की बेटी के तरफ बढ़े और उसे संभाल रहे थे। तभी जब जिमी वैलेंटाइन बैंक के बाहर आ रहा था, जिमी ने उधर बेन प्राइस को खड़ा हुआ देखा।
जिमी ने बेन प्राइस को देखकर समझ गया कि अब उसका सारा खेल ख़त्म हो चुका है, अब वो पुलिस से नहीं बच सकता और उसने खुद बेन प्राइस के पास जा आगे बढ़ा और यह कहा, कहा कि चलिए जेल को जाएंगे। लेकिन बेन प्राइस ने जिमी वैलेंटाइन को ना पहचानने का नाटक किया और जिमी को रैल्फ के ही नाम से पुकार के यह कहा कि नहीं रैल्फ, मैं तुम्हें नहीं जानता, शायद तुम्हें कोई गलत फैमिली हो गई है। यह कहकर बेन प्राइस बैंक से बाहर निकल जाते हैं और बैंक की बाहर की सड़क पे जाने लगते हैं। बेन प्राइस को पता चल गया था कि रैल्फ डी स्पेंसर ही जिमी वैलेंटाइन था, लेकिन उन्होंने नाटक किया ना पहचानने का, क्योंकि बेन प्राइस को पता चल गया था कि जिम जिमी वैलेंटाइन अब पहले की तरह चोर नहीं रहा, अब वह ईमानदारी की मेहनत की ज़िंदगी जी रहा था और अच्छी ज़िंदगी जी रहा था। बेन प्राइस का मानना था कि जिमी वैलेंटाइन को एक मौका मिलना ही चाहिए, तो इनका बेन प्राइस ने ये मानते हुए जिमी वैलेंटाइन को माफ़ कर दिया और उसे पहचानने से इनकार कर दिया और अब वह उसे उधर ही छोड़ के चले जाते हैं। तो ये थी एक कहानी और रिट्रीव्ड REFORMATION की SUMMARY. बहुत ही अच्छी कहानी। इस कहानी से हमें ये सीख मिलता है कि अगर इंसान चाहे तो अपने आप को बदल सकता है, लेकिन उस उसके पास बहुत स्ट्रॉन्ग डिटर्मिनेशन रहना चाहिए। अगर इंसान चाहे तो अपने गलत आदतों को सुधार के एक अच्छा इंसान ज़रूर बन सकता है। तो यह कहानी हमें यह सिखाती है। तो कहानी समाप्त हुई।